Hello friends, Aarohi home kitchen में आपका स्वागत है। तो मैं आपके लिए आज लेके आई हूँ एकदम क्रिस्पी करारी आलू भुजिया। ऐसे मार्केट में मिलती है ना हल्दीराम वगैरह की तो आप बिल्कुल मार्केट जैसे घर पे ही बना पाएँगे। तो मैं कुछ ऐसे टिप्स बताऊँगी आपको। तो सबसे पहले मैंने ये छोटे छोटे छः आलू लिए हैं। आपके आलू थोड़े बड़े हों तो आप तीन ले सकते हैं। तो इनको बॉयल कर लिया है और बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर इनको ठंडा कर लिया है। उसके बाद हम इनको किस लेंगे। तो इनको किसने में ये थोड़े से जो गुठलियाँ रहती हैं ना, उनको अच्छे से मसल लेंगे, वरना हमें सेव बनाने में परेशानी होगी। जो भी इसमें थोड़ी बहुत गुठलियाँ हैं, उन्हें हाथ से फोड़ लें। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर और नमक आप स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। एक चम्मच गरम मसाला और स्वाद के लिए एक चम्मच अमचूर ले सकते हैं, ये ऑप्शनल है और आप अमचूर की जगह चाट मसाला भी मिला सकते हैं। और इसके बाज़ार में जैसा खट्टा वाला फ्लेवर आता है ना जो अमचूर से, वही स्वाद आ जाता है। और फिर आप टू पिंच हींग भी ले सकते हैं, उसमें थोड़ा सा गद्दी में लेके और अच्छे से मसल के डाल दें। फिर इसको मिक्स करें बहुत अच्छे से और उसके बाद हम एक कटोरी में बेसन लेंगे। बेसन लगभग दो कप, चार चम्मच और वेट में बोलें तो कम से कम दो सौ ग्राम। और बेसन को एक साथ पूरा ना मिलाएँ, इसको थोड़ा थोड़ा सा डालकर अच्छे से मिलाएँ, क्योंकि ये आलू जितना एब्जॉर्ब करवे, क्योंकि इसमें नमक भी डाला है हमने तो हमें पानी डालने की ज़रूरत भी नहीं है तो थोड़ा थोड़ा डालकर गूँथ लें, मिक्स हो जाएगा, बेसन मिक्स हो जाएगा।
तो आलू में भी मॉइस्चर होता है, इससे अच्छे से ये।
और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लें। ऑयल से क्या है, ये खस्ता जैसे क्रिस्पी हो जाएगी बिल्कुल। तो इसको थोड़ा गीला रहने दें, ज़्यादा सख्त भी ना करें। तो इसको बहुत अच्छे से मिक्स करें और मिक्स करने के बाद इसको कम से कम पाँच सात मिनट के लिए ढककर रख दें। तो ये ध्यान रखें कि आलू ज़्यादा और बेसन कम रहे और इस पर ऊपर से ऑयल की हमने कोट कर दी है और उसके बाद ढककर रख दें। मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और इसमें ऑयल पहले से ही था कढ़ाई में तो हमने गैस जला दी है। उसके बाद दस पंद्रह मिनट हो गए हैं तो मैंने ये निकाला है और इसको ऐसे लंबा लंबा सा कर लिया है। और उसके बाद सेव मेकर में मैंने इसको ऐसे डाल दिया और फिर ऊपर से दबा देंगे। तो ये परफेक्ट ऑयल में डालेंगे, ऐसे थोड़ा सा गर्म हो जाए तो हम इसको ऐसे देख लेंगे और ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है, बस है।
गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखें।
और हमारा देखो ये डालने के बाद बबल्स आ रहे हैं तो ऑयल परफेक्ट गर्म हो गया है। तो हम फिर इसमें मेकर से कढ़ाई में प्रेस करेंगे मेकर को और ऐसे राउंड में घुमाएँगे और कोशिश करें कि ओवरलेप ना हो। तो इस जैसे मैं यहाँ रोक देती हूँ तो इसी तरह से तलेंगे और जब इसके झाग थम जाएँगे तब इसको पलट देंगे। ध्यान दें कि कढ़ाई में जितने भी बने बस एक बार में उतने ही डालें। तो जैसे जैसे इसका झाग थम जाएगा तब इसको पलट देंगे और बहुत धीमे से पलटेंगे। तो ये सिकने एक साइड से सिक भी गए होंगे पूरी तरह से। तो इनका कलर देख लें, देखो इनका कलर चेंज हो गया है तो ये बिल्कुल परफेक्ट कलर हो गया है। तो हम इसको कचली से निकाल लेंगे। तो सेव तैयार हो हो गई है, लग रही है एकदम बिल्कुल हलवाई जैसी। तो खाओ पियो और मज़े करो। और हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, please support me. खाओ पियो मज़े करो, मैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आपके लिए लेके आती रहूँगी।